आप जब आएं थे तो उस वक्त आपका यह एक निर्देश था कि जो में समीज हैं तो यह में समीज इनके पास काफी नए आइडियाज होते हैं नए इनोवेशन इनके पास उते हैं लेकिन और किसी को बता नहीं पाते हैं कुए ऐसा डिजिटल प्लाटफर्म नहीं है जहां किसी को बतानी पर हमने काफी काम किया जड़ और नाइसी के हमारे मिस्टर शुवेंदू हैं और हम लोग सब बैठके इसमें काफी दिन तक इसको करके सारा सेक्यूरिटी ऑडिट वगरा सारा कुछ हो गया है और इसमें सर हम आपको जानके खुशी हो गई यह सर हमारे जितने स्कीम्स हैं भारत सरकार के विवन विवागों में जो स्कीम स्कीम्स हैं MSME के लिए और जो सारे जो हमारे राज़ सरकार हैं उनके भी जो स्कीम्स हैं MSME के लिए वह कहीं इकठा कोई एक जगा वो स्कीम्स के बारे में सारी जानकारी नहीं थी पहले तो यह सब्हुत हम ने सोचा कि जब हम बैंक आफ इनोवेशिण आइडियाज कॉंटक्ट कौन होंगे और ब्राइड कॉंटूर सब दिस्टें वो सारे हम इकठा करके हम इसको करें तो हमारे जो सबने मिलके ये सारे जो स्टेटों में जो स्कीम्स हैं MSME के लिए और हमारे न केवल हमारे मंत्राले और बाकी भी जो हमारे यहां पे मंत्राले हैं डिपार्टमेंट से उनके भी जो स्कीम्स हैं which are meant for MSMEs वो सबको सर इकटा किया गया है और सर आपको जानके खुशी होगी इसमें क्या बाबलम है उसके बारे में भी जो भी सुझावे वो दें तो इसलिए सर हमने इसमें रखा है और आज सर यह हमारे लिए बहुक खुशी की बात है और ज़्यादा तर सर मेरे मुझे सर बहुत खुशी है कि सर मेरे आखरी दिन seraitLSे में और सर आपने टाइम दिया कि इसमें इसको लांच किया जाए और यह सारे जो लोग आज इसको देख रहे हैं यह सर यह प्रोग्राम मुझे बताया गया कि इसका तो लोग तो वीडियो कॉन्फरेंसिंग देखी रहे हैं हमारे ओफिसर्स और हमारे फिल्ड स्टाफ स्टाफ पर उसमें वी हमने उनको बता दिया था तो वेडिक रहे हो होंगे सर वेपास्ट के जरीरों देख रहे हंगे उनका भी में स्वाकट करना चाहता हूं उनको अविनंदन करना चाहता हूं कि वो इस जो zen humanities समी उसमें ऐसको आगे कैंसे बढ़ाएंगे इसमें कैसे अ आपको और हमारी जो मोच साहब और बाकि सब को सब को मैं तहीं दिल से मैं आपको धन्यवाद करना चाहता हूं कि सर यह हमारे लिए बहुत खुशी की बात है कि सर आज यह हो जाएगा और सब को एक मौका मिलेगा कि हर स्कीम में और स्कीम के इलावा भी अगर किसी के पास और इसका सर मोस्ट इंपोर्टन फिंग इस इस नोट जस्ट क्राउड सोर्सिंग अफ आइडियाज इस क्राउड इवालुएशन अफ आइडियाज यह सर बहुत बड़ी बात है सर इसमें सर मैं इतना कहके मेरा सर जो मैं इतना में बताना चाहूंगा और अभी इसके बाद सर मैं हमारे जो मानियब मोस साहब हैं उनको भी मैं अन्रोद करूंगा की निवेदन करूंगा कि अगर वो दो सब कहना चाहें वो बताएं और मार्क दर्शन करें और उसके बाद सर मैं हमारे या उससे पहले अगर उससे पहले अगर आप एक प्रेजेंटेशन देखना चाहेंगे पोटल के बारे में वह भी हम दिखा सकते हैं और उसके बाद मीं इमोईट साहब बोलेंगे यह भी हो सकता है सर जैसे आप gonna कर देंगे अगर आप दिखाना ठीक कैसे अभी शुवंदु जी आप इसका प्रेजेंटेशन कर दीजिए और जल्दी आप बता दीजिए कि कैसे क्या क्या किया गया है और यह कैसे काम करेगा आप यह बता दीजिए अब पोटल पे चले जाएए ना यह सब दिखाई नहीं देगा अब पोटल पे चले जाएए अच्छा चली बता दीजिए बता ही बता ही हमने सर यह जो आइडिया यह सर इसका जो माई गॉफ पोर्टल है तो उसमें से हमने देख के हमने सुचा कि हमने यह इसको बनाएंगे तो लेकिन यह जाल पूरे के पूरे जो है है में समी के लिए है यह है अब बताइए शुवेंदु जी आप इसको थोड़ा एक्स्प्रेंट कीजिए यह सर इसने एक बहुत ही सिंपल तरीके से एक यूजर को रेसेशन कराए गया है जो कि पांट से छे मिनट में अपना कोई जो इसका आइडिया है या इनोवेशन है या जो रिसर्च है उसको पांट-शे मिनट के अंदर में भर सकता है तो इसको जो हमारा पोडल है उसका नाम है सर आइडियास.msme.gov.in यह लोग अभी जब हमारा इनोवेशन फॉर्म होगा उसमें उसको देखेंगे भी तो इसमें यूजर रेसेशन करता है उसके बाद जो उसको आइडियास को उसमें वो अपना लिखता है और पांचे मिनट इसको समिट कर देता है इसके बाद हमारे जो विभाग के अधिकारी लोग है उसको एवैलूएट करते हैं और उसको पॉबिक डोमेन में पॉप्लिश कर देते हैं अगर वो उसमें कुछ उसमें अच्छ बात है तो, उसके बाद crowd sourcing का काम आता है sir, बहुत सारे लोग जो इस ideas में interested हैं, वो उसको rate कर सकते हैं, हमने 6-7 parameter दे रखे हैं sir, कि क्या इसे employment बढ़ सकती है, क्या ये lean manufacturing की तरफ बढ़ रहा है, इस तरह के 7-8 parameter हमने दिये हैं, जो crowd source के थूँ इस idea को rate कर सकते हैं, तो publicly it can be rated जो जिसको सबसे जादा rating मिलेगी, वो idea सबसे उपर publicly देखने लग जाएगा, इसके बाद sir, officer का काम हो गया, crowd source काम हो गया, individual का काम हो गया, इसके बाद sir, हमने एक और, हमने जो stakeholder है, वो है, अपने venture capitalist, अगर किसी को ये लगता है, कि इस idea में कुछ, मतलब दम है, तो venture capitalist, उस से connect कर सकते हैं, उसके सारे contact, जो ideas giver है, उसको मिल जाएंगे, और उसे वो email के थूरू, phone के थूरू, या उसके social media link उसने दिये है, idea giver ने, उसके थूरू connect कर सकता है sir, तो broadly sir, ये feature है, अपने portal के, और इसमें हम और भी आगे जाल करके, जैसे accelerator है, incubators है, banks है, foreign collaborations की, इस तरह जाल के लिए मैं अभी sir, इतना ही काना चाहूँगा, और इसके बाद, अब दिखाई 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 ना, उसमें, फोड़ा सार, मैं sir, presentation के form में फोड़ा दिखा देता हूँ, ऐसे ये अपना sir, ये अपना sir, ये अपना homepage है, इस तरह के पही आप देखेंगे, ये sir, इस इस तरह के 14-15 parameters हैं, वो किस एडिया में काम करना चाहरा है, वो किस सेक्टर में काम करना चाहरा है, जिस दरूरए टेक्ちゃलोजी में है, पेस्ट यॉल्थ में है, agro processing में है, खादी मी है, इन के बाद ही में इलीat सकता है, तकि इसको बाद में असानी रहे, इस तरह के अपने अगर किसी का आइडिया, किसी मतलाय के स्कीम में फंडिंग के लिए अविलिबल है, तो वो इससे बड़ी असानी से उससे फंडिंग भी ले सकता है, सारे मतलायों के, शेटल के और सारे स्टेट्स के, तो उसके पस कई आप्शन्स अविलीबल है, अब इसको इसको में सर्थ टेक्नोलजी के बारे में भी उसको बताया जाता है और भी कही तरहें कि जो सक्राइब स्कीम्स लाती है या कुछ और निक्सी लाती है उसके बारे में भी जानके ले दी गई है जैसर् और जैसे मैंने इसमाफल किया है सब्सक्राइब किसी ने सब्सक्राइब के कुछ आइडिया दिया अब इसको कैसे क्राउड सोर्स करके लोग इसको एवाड़ेट करेंगे सब्सक्राइब देखेंगे हमने पहले पुछा रहा है कि does the idea solve a real time problem वो यह सब्सक्राइब होते हैंग is the evolution of the product being offered a solution तो solution बहुत अच्छा है या बहुत विडियों कुस्ता करेंगे तो आप दिखेंगे सर खाली checkbox उसे करना है तो पांस पांस मिनिट से विकम दो या ती मिनिट में वो evaluate करके एक हम उसको rating देते हैं हर उसका एक rating है सर तो उसको number या दाती है तो जो best numbers gain करेंगे व सबसे उपर आएगे और लोन्कों दिखाई देने सबसे अंगा इन बहुंत नोगा सबसे हो अब लोगए जब लोंक वार जानगा नेchl मेरे तो फीड़नोंस पां मिन ज्छोंकर सकते हैं सर इस में तर आप यह तो सर डीटेल में सर अपको बताएंगे सर पसर यहां पर जब तो हम इसको detail में सारा कुछ दिखाएंगे इसमें ज्यादा तरसर यह बताया गया है कि अगर किसी के पास idea है तो उसके लिए एक format बना दिया गया है कि उस format में वो अपना idea यहां पे दे दे एक तो यह बात है दूसरी बात है कि इसको हम evaluate करा रहे हैं वो ideas को और जिसमें की crowd evaluation ह और उसको होने के बाद में जैसे कोई अच्छा idea है और बाहर का बंदा जैसे अटरल innovation mission है और बाकी हमारा national innovation जो foundation है NIF है जैसे कई सारे जैसे अभी इसको future में जितने भी IIT हैं और जितने भी लोग हैं और बाहर के जो लोग हैं जो venture capital हैं जो private equity firms हैं बाकी लोग हैं सब इसके साथ जोड़ सकते हैं तो अगर किसी को एक अच्छा idea अच्छा लगा तो उनों वह उनको लगेगा कि ठीक है इस idea को आगे लेके चला जाएं और उनको सकते हैं उनकी सारे details telephone number contact details emails वगरा सारा कुछ रहेगा ताकि वह उनके साथ बैठके उनके साथ मिल के उस idea को आगे लेके चलेंगे सर जो लोगों को पता चलेगा कि उनके idea में अगर दम है तो उसको लेने के लिए आगे बढ़ाने के लिए बाकी लोग भी हैं तो फिर ज्या idea कहीं पर आ रहा है तो उसको भी वहां पर लेकर आ सकते हैं और वहां पर भी काम हो सकता है तो यह मेरे खाल से सर एक अच्छा शुरुआत यह हम लोग कर रहे हैं सर इसमें और यह आगे बढ़के सर इसका बहुत जवर्दस potential है सर इस यह जो portal का जिसमें की जो schemes के बारे में भी बताये गया है और हमारे इसका मुझे लग रहा है कि इसका बहुत ज़्यादा popular हो सकता है और हमारे जितने में समी डियाई offices हैं हमारे NSIC के जितने offices हैं और बाकी जो state government के जो लोग हैं सब को हम बता सकते हैं कि अगर एक state government ने कुछ बढ़िया scheme कुछ बना के और यहां प सरकार कुछ कर सकती हैं बाकी लोग भी कर सकते हैं और कुछ schemes में भी अब कुछ कमी है कुछ उसमें को change करने की जरूरत है तो वह भी बता सकते हैं सरी यह सुरुवात है जो आप आपने जो आपका दिशान देश था जो आपका आदेश था पहले कि इसको कर दिया जाए सरी अगर काफी मददगार सावित होगा सरी यह थैंक यू सर अगर मानिय मोज साब कुछ कहना चाहेंगे सर जागर मानिय मंजरी जी स्री नितिन गड़कर जी और हमरे सची अरून पंडा जी मरे डिवल्मेंट कमिशनर रामन मिस्रा जी करता हूं यह बहुत अच्छा के अभी नंदनिया है और इसके कारण बहुत सारा समस्या भी दूर हो जाएगा और हमारा क्षेतर को भी बहुत गथी मिलेगा हम सब को हमारा एक्स्पिरियंस को यूनिफाई करने का और सारा स्कीन्स और पॉलिशिस को एक ग्लोबल एक एक प्लाटफर्म को अला करके जन्ता को लाब देने का एक महत्वरुन अभी नंदनिया पहले है इसलिए मैं सब का श्वागत करता हूं और इसके द्वारा एक अप्रींसिफ कोई अपना कान के लिए के डक्तर के पास क्या अच्छा अब इस यूर प्रोलेम आफ सम प्रोलें माई यह विचियर इस तो इसलिए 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 अप्रोच का अभाव होता है और स्वास्थिकत समझत उत्पन होता है और हमारा स्की मोव भी इसा है लोगों को जनकरी नहीं है कहां प्ले करेगा कैसे करेगा लोन के से आएगा और अगर लोन प्रोली भी विक्षित हुआ है यह बहुत सारा प्रभावी नहीं होआ है इसके इंप्लिमेंट के से होगा इसका सब्सक्राइब कर सकते हैं और लोगों को जानकर ही मिलेगा लोग जानेंगे पब्लिक डॉमेन में यह सब आ जाएगा तो दीरे दीरे एक ट्रांस्पारेंट और कंपीटेंट और सिस्टम का प्रशाशन का विक्षित होगा और इसलिए नरत्र मोधी जी का जो शपना इसको जरितार्थ करने के लिए बहुत बड़ा पतक्षिप है और इसको भी बड़ावा मिलेगा जिसा कि हमारा गाउ में ट्राइवल्स लोगों मे और कशो मैडिसिन का घ्यान है लेकिन वह ज्यान कोई नहीं जानता है वो अपना गाव करता है को यह अगर लेको बहुए को कि इसके आधार पर प्रोड जासे subjects को बी इसके आधार पर लेकिन कौन जानता है साड़ी में एम्रोडेरी करते हैं उसका कीमत बढ़ सकता है लेकिन उनको मार्केट एसस नहीं है और अगर एसा एक पूटाल में सब को ये नालिज आ जाएगा तो हमारा इनोवेशन बढ़ेगा और हमारा रूरल टालेंट को भी सिकृति मिलेगा और उनको भी अपना रोजगार बढ़ाने की चांस मिलेगा और स्टेट गवर्मेंट एक स्कीम करता है संट्रल गवर्मेंट भी करता है कोई ताल में नहीं सित्र में वह लेपिंग होता है वह लेपिंग भी इसके द्वारा मायवड कर सकते हैं और पब्लिक को ये पॉलिस के हमको मिलेगा और ये हमारा जहार का किमद भी बढ़ जाएगा कोई खेती करता है लेकिन वह खेती में उनको जितना रुजगार मिलना जाहें नहीं मिलते हैं लेकिन वह खेती का जो प्रड़क्ट है इसको अगर फूद प्रसेशिंग के अंडर काम करेगा टमाटों सस करेगा तो उनका रेट बढ़ जाएगा और उनको उत्सा भी बढ़ेगा और बहुत करोका और जो मारणिय मंत्री वह तो इनोवेशन की शेत्रपी द्रवतारा के शमान पुरा बेस में चायो है सुप्रीम पोर्ड भी उनको अनृत गया है अपना इनोवेशन की बारे में ब यह जो काम करने जा रहा है यह वारत का अधनिती को अधि देगा अधनिती हम बना पाएंगे कि कोरणा के दुस्तित के वावजूद यह बहुत बड़ा विक्वाल को रहेंगा तो सब्सक्राइब सर अभी सर अभी मानिय मंत्री जी को मैं निवेदन करूंगा कि इसका उन्मोचन करें इसको लॉंच करें सर एक बताई कैसे कैसे करना है बताई सर इसमें तो जैसे बताया था सर पहले इसके बारे में तो थोड़ा बता ही दिये हैं पहले से लेकिन मेरे खाल से इसको बहुत यह आगे जा सकता है सर यह और इसमें काफी सारी बढ़ोत्री हो सकती है बहुत सारी चीजों की और मैं सर आप से निवेदन करूंगा सबके और से सर आप जरा इसके बारे में सर सबको बताएं और आग मारदर्शन करें हमारे राज्यमंत्री स्वरेंगी जी सचिव अरुन पंडा जी केमिशनर लामभून मिश्रा जी सभी अधिकारिगन और जो आज ये कारेकरम को देख रहे हैं ऐसे सभी भाई और भैनाग ये एक प्रकार से हम लोग अब बार बार ये कहते हैं कि काम करने वाले स्केक होल्डर्स के बीच में कॉपरेशन, कॉडिनेशन एंड कमुनिकेशन ये मैनेजमेंट के इसाफ से सबसे इंपॉर्टेंट हैं जो स्री बात एक वेक्ति ने किया हूँ अच्छा रिसर्च उसके बाजुवाले वेक्ति को पता नहीं होता और मैं ये मानता हूँ और जो मेरी बात को मैं बार बार रखता हूँ लोगों की सामने कि इनोवेशन, एंटर्पिनर्शीप साइंस, टेक्नलोजी, रिसर्च, कीड़ अब उसको मैंने और जोड़ दिया इसको हम नॉलेज कहते हैं और वर्ड का महिश्य इनी बातों पर ओलंबुन है तो मैं ये मानता हूँ भी कनवर्शन आप नॉलेज इन्टू वेल्ट इस दा फ्यूचर और इसलिए आज सबसे इंपोर्टन चीज ये हुई है कि कोरोना के कारण चाइना के बारे में वर्ड कमुनिटी में एक हेटरेट पैदा हुआ है और आपको मालू में कि चाइना ये वर्ड की सबसे स्ट्रॉंग एकोनमी बनने की प्रोसेस में लगभग पहुँच गए है और इसलिए जापान के प्रधान मंत्री जी ने डियावा स्टेटमेंट बहुत अच्छा है उन्होंने कहा है कि जापान में जो जापानी लोगों की इंवेस्मेंट है और इंडेस्ट्री है वो आउट आप चाइना शिप्ट होने के लिए जापान सरकार ने बहुत बड़ा पैकेज जाहिर किया है लगबग येसी प्रकार से USA, UK, France, Germany सब लगदेशों में एक रियाक्शन है और वर्ल्ड कमुनिटी चाइना के साथ किसी प्रकार का वेवार नहीं करना चाहते और ये एक blessing in disguise हमारे लिए है हमारे MSME के small small industries को ये एक बहुत बड़ा वर्दान है ये आपत्ती में इस्टापत्ती है और मैं बहुत बार कहता हूँ और बार बार कि there are some people who convert problems into opportunities and there are some people who convert opportunities into the problems तो आज after Corona Corona की लड़ाई जितने के बाद पुरा विश्व एक आर्थिक लड़ाई लड़ा है और भारत को इस आर्थिक लड़ाई में विश्व को नेत्रूत्व करने का अउसर है और चाइना को हटा कर हम इस वर्ड की एकोनामी में नंबर एक पर पहुँच के सुपर एकोनामिक पावर कैसे बने सुपर एकोनामिक पावर बनने के लिए जो हमारे प्रदान मत्रभी का सपना है तो फाइव ट्रिलियन की एकोनामी और हंड्रेड लाग करूर का इंफ्रस्टेक्चर तो मुझे लगता है ये कैसा पुरा हो इसके लिए इनोवेशन एंटर्पिनर्शिप, सायल्स, टेक्नलोजी, रिसर्च की एड अनवो इसके आधार पर ये माले जा सकते हैं ये सबसे बड़ी स्टेंग है जैसे हमारे कोई भी इंडेस्ट्री में हमारे यार रिसोर्स इंपॉर्टन है टेक्नलोजी इंपॉर्टन है और उसके साथ-साथ रिसर्च एंटेक्नलोजी के साथ इनोवेशन और उसके साथ-सा स्ट्रॉंग पॉलिटिकल वील और ये जो नौलेज है इसके करने हम कास्ट को कम कर सकते हैं क्वालिटी को इंपॉर्व कर सकते हैं अभी मैं बलगातार सब को कह रहा हूं कि हमको हमारी कास्ट को कम करना चाहिए कास्ट जब कम होगी जब नहीं टेक्नलोजी आएगी तो मुझे लगता है टेक्नलोजी और इनोवेशन लाएंगे तो कास्ट कम होगी अब लोजिस्टिक कास्ट कम करना है production cost कम करना है labor cost कम करना है capital cost कम करना है तो उसके सिवाम आगे नहीं जा सकते हैं और उसके कारण quality के साथ compromise नहीं करते हुए cost को कम करके जब विश्व के market में जाएंगे तो निश्ची तुरुप से हमें market मिलेगा देश में रोजगाय निर्माण होगा जीडी की बढ़ेगा, growth बढ़ेगी, employment खड़ा होगा और गरी भी दूर होगी और यही हमारा जो मार्ग है इसको और मजबूत करने के लिए innovation और research, technology इसके उपर बहुत काम करने की अवशक्ता होगी कल मैं builders जो थे real estate वाले उनकी हालत बहुत खराब है बहुत ही खराब है और यह industry ऐसी की जिसने सबसे दा रोजगार दिया है तो आज वो बहुत ही अच्चन में है तो मैंने उनसे बात करने सुएं बहुत सी नहीनी बाते उनको सुझाई थोड़ा सा MSB को भी एक बार real estate के बारे में सोचना होगा मैंने उनको कहा कि cost of construction कम करो rural agriculture area में सरकार को यह कहो कि उखर लैंड दे सके तो smart city से smart villages बना दीरे दीरे मैंने उनको यही कहा कि industrial clusters नहें बना रहे हम लोग जो नहे 22 गरीन highway बना रहे उसके बाजु में आप logistic park बना और airport connectivity port connectivity और railway connectivity हम देंगे तो मैं आपको यह कह रहा हूँ कि यह बहुत बड़ी बात है जैसे मैं अनिक दूनों से बात कर रहा हूँ कि पानी पे उतरने वाला हवाई जा जा जाना चाहिए अभी drone भी उपर उड़ रहा है अब यह कैसा है कि helicopter की service हम को शुरू करने है यह जरूरी है mass rapid transport और electricity से एकदम कॉस्टम हो जाएगी हम electric highway बनाने की बात कर रहे है और आज हमें देख किया है Sweden में दिल्ली मुंबे में हम पहला experiment करने जा रहे हैं यह नए नए उपक्रमों के लिए research और skilled और इसके साथ जो भी research आएगा उसमें नहीं नहीं बातों को add करने की अवशक्ता है उससे देश का महिश्य बनने वाला है और यह जो young talent है इंडिया का जिसमें IT में आज world में अपने को प्रू किया है वो talent अप अलग अलग छेतर में आने वाला लड़कों का talent आगे आ सकता है करने की उनकी शमता है उनके टैलेंट है इच्छा शक्ति है पर उनको एक्स्पोजर नहीं है यह हमारी साइट ऐसे सब लोगों को एक्स्पोजर देगी और उनकी टेक्नलोजी को लेने वाले लोग भी आगे आएंगे तो मुझे लगता है कि knowledge transformation में हमने किया हुआ यह बहुत बड़ा एटियासिक काम है और देश के बविश्य के लिए contribute करने वाला है केवल मैं आपको कहूँगा कि मैं बाई फिवेल पर काम करता हूँ साथ लाग करोड का petrol डीजल का import है और मेरा सपना है कि इस देश का किसान इस देश का बनवासी इस देश को लगने वाले फिवेल का पर्रयाय देगा और यह साथ लाग करोड अगर agriculture, rural और tribal economy में जाएंगे तो क्यों गरीब आतमी tribal वेक्ति, किसान, डाव का लड़का तो मुंबई, दिल्ली, बैंगलोर, चेन्नी रोजगार के लिए आएगा उसको गौँ में रोजगार मिलेगा और इसलिए हम लोग अलग लग फरकार की योजना बना रहे है हनी क्लस्टर बना रहे है, फिर हनी के चॉकलेट बना रहे है कि छोटा सा प्लास्टिक का पाउज बना है कि शक्कर के बज़ाए उसको दबा कर केवल हनी कप में चला जाएगा तो देश में शूर का अल्टरमेटिव हनी आएगा तो कितने लोगों को रुजगार मिलेगा तो मेरा आपको यही कहना है कि इतना इनोवेशन, एग्रिकल्चर, रूरल, ट्राइबल, इंडस्ट्रियर, सब सेक्टर में रोड कंस्ट्रक्शन, रियल इस्टेट कंस्ट्रक्शन, सब जगपर है फरनीचर में तो लोग चाइना से ला रहे है अच्छे अच्छे डिजाइज बनाकर कोई फरनीचर के बनाता है, मठेल यूज करके तो अलिमुनियम का फरनीचर चाहना में एक बंदरा, स्कील का बंदरा, पाउंडर पुकेर किया है लकडी का किया, उसका डिजाइन अच्छा किया क्या हमारे देश में यह प्रतिवा नहीं है, क्या हमारे देश में इसका टैलेंट नहीं है क्या ऐसे लोगों को यह टैलेंट, स्कील और इसकी वीजन हम एक दूसरे के अनुभव को शेर करके नहीं दे सकते हैं यह दे सकते हैं और इससे capability बढ़ेगी इससे हमारा इस प्रोड़क्शन बढ़ेगा इससे रोजगार बढ़ेगा इससे ग्रोथ बढ़ेगी इससे एक्स्पोर्ट बढ़ेगा और देश आगे जाएगा तो एक बहुत अच्छी शुरुवात आज हुई है मैं जब मंत्री बना अब से इसका फॉलोप कर रहा था मेरी इच्छाती की जल्दी से शुरू हो जाए मैं जब रूरल मिलिस्टर था ग्रामीड विकास का कब मैंने ग्रामीड विकास के लिए पोर्टल ऐसी प्रकार का लांच किया था और आज ये पोर्टल लांच हो रहा है कि वहला मैं सेकेटरी को और राम गोपल मिश्रा जी को बहुत बहुत और उनके सहीयोगी को धन्यवाद दूँगा दो कि वहला मेरे सुजाव है इस पोर्टल को आपरेट करने वाली टीम आने वाली आईडियास का क्लासिफिकेशन अर्बन एरिया, रूरल एरिया, आग्रिकल्चर, फिर जैसे अभी अलग अलग प्रकार की हो सकती है उसका कैटेगरी, फिर उसका एक साल के अंदर उन लोगों के फोर्टो के साथ उसका किताब का प्रमोशन करके और लोगों तक उसको पहुचाना, और ये इस प्रकार का एक और बहुत बड़ी प्रोसिस बन सकती है थोड़ा सा ये एनलेसिस करने वाला इस पोर्टेल की देखबाल करने वाली टीम को भी क्वालिटेटिव रखना होगा, तो इसकी चिंता करनी पड़ी वार इस टीम को मेरे ओफिस से और राजयमंत्री जी के ओफिस से और सेकेटरी के ओफिस से जोड़ना होगा तो मुझे लगता है ये भी बहुत अच्छी शुरुवात हुई है मैं सेकेटरी अरुन पंडा जी को उन्होंने आज जो मैंने उनको टास्ट दी थी उस उप्लेक्स में आज ये पूरा किया रिटार्ड के पहले मुझे बहुत खुशी है उनको धन्याता दूंगा मिस्तरा जी को भी देंगा, एनाइसी को भी दूंगा एनाइसी के लिए बिचारी जो बैठे इनको पर मेरी नाराजी नहीं है पर दो दिन पहले मैंने रोड मिनिस्टर का इंको ब्लाक लिस्टर करो और इंको बिल्डिंग में बत आने तो इतने घटिया लेवल का काम ये परते करके क्योंकि इनमें प्रोफेशनल आप्रोच नहीं है मेरी वीडियो कांफरेंस ती पूरी खराप कर दी उन्होंने तो मुझे लगता है कि एनाइसी को कहो कि कंप्रमाइज ना करे तो टेक्नोलोजी अच्छी चाहिए उसके लिए को चाहिए तो हमें बताए हम देंगे तो मेरी मेरी इस परकार से कोई नहीं होगा इसकी चिंता करो आप मेरी मात के लिए नाराज मत होना क्योंकि पर मैं रोड में बहुत भुगत भोगी हूं आपके कारण थोड़ा आप ज़ला इसको कॉश्चे सवी देखिए यह हां जोड़uis कर ांटार मेरा रोध है राम मुश्राज आपकी थे ट्रांसीबर हुए क्या आपकी ट्रांस्पर हुए अच्छा चलिए आपको भी बहुत अच्छा काम किया और आपको भी अवोग मिस करेंगे सरकार में भी है आपका फिर भी स्वयोग मिलता रहेगा और आप जाने के पहले जो आईडिया और जो बाते मैंने कही थी आपके जगर पर जो आपको ना रहे है अभी सर्पोस्तिंग किसी की हुई नहीं डिसी की बट आएंगे तो फिर मैं अवश्य उनको उनके साथ नहीं को ब्रिफिंग करा देना एक बार पूरा अपको भी मुझे पता नहीं था अभी मुझे कई तो भी रेफरेंस में तब पता आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा मुझे अभी बता गया कि आप सर जब अभी बोल रहे थे सर 4700 से ज्यादा लोग वेब कास्ट में आपका ये भाशन सुन रहे थे तो ये वेब कास्ट हो रहा था और ये इसमें 4700 से ज्यादा लोग इसको सुन रहे थे और हमारे जो MS समी जो हमारा उद्योग आधार मिमरेंडम है उसमें डेटाबैस है उसमें जितने लोग हैं उनको कल हमने सब को बताया था कि ये आज इसका अनावरण हो रहा है इसका लांचिंग हो रहा है और सर आप और मानियब मोस साब दोनों बोलेंगे तो वो सब जुड़े हुए हैं और हमारे सारे ऑफिसर्स जो भी जहां पे भी हैं वो सब जुड़े हुए हैं और सर मुझे तो एक बात की बेहत खुशी है कि सर जाते जाते लास्ट डे में सर ये हो गया जो हम इतने दिन से कोशिस कर रहे थे और बहुत टाइम सर हमने इसमें दिया और फाइनली सर ये आक पे मिश्टर एके शर्मा तो उनके साथ सर परसों हम लोग ढाई घंटा बैठे थे और इनको मैंने सारा कुछ लिखके कि हमारा जो जो वे फॉरवर्ड है जो फाइव येर का विजन है और जो विजन में क्या क्या करना है क्या टार्गेट्स हैं और किस की सेरिया में हमको क् चीज़ें मैंने सर उनको एक एक करके सारा समझा दिया हूं मैं सर और वो नोंने भी कहा है कि नहीं अगर और कुछ जरूरत पड़े वो भी मेरे से बात करेंगे तो हमारी कोशिस रहेगे कि हम यहां से चले जाएं लेकिन उसके बावजूद सर जो हम से बन पाएगा जो भी हम बता पाएंगे सर हम सारा कुछ बताएंगे उनको और उनको भी मैं आश्वस्त किया हूं कि वही अगर फ्यूचर में भी अगर कुछ ऐसे चाहिए तो उसमें हम सर शामिल होंगे और हम कोशिस करेंगे भरपूर की जितने सारे हमारे MSME से हैं सब की सर जैसे भलाई हो सब आगे कैसे बढ़ें और सब हम कोशिस करेंगे मिलके और सर मैं आपको सर दुबारा मैं आपको और मानियब हमारे MS साब दोनों को और हमारे जो हमारे DC हैं हमारे रामून मिश्रा साब को और हमारे जितने भी लोग हैं जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं और सब को मैं मेरा सर यहां पे करिकपरी दो साल दस महिना हो गया है और सर मैं बहुत कुछ सीखा हूं और सबसे सर इतना अच्छा अनुभव रहा सर यह सब और आपके आने के बाद और मानियब M.O.S. साहब के आने के बाद में बहुत सर जानकारी और बहुत कुछ सीखने के मिला मैं आपका रहले हाइब बाद मेल में आपका यह सकते बाद का बाद मनें रागते बाद मानियशंट इंप ही यहीры। चैंस